दोस्तों, अगर आपका इंटरव्यू है ICICI Bank में Sales Manager की पोस्ट के ऊपर, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। अगर आप सेल्स एग्जीक्यूटिव या फिर सेल्स ऑफिसर की पोस्ट पे भी इंटरव्यू देने जा रहे हो तो भी आपके लिए ये वीडियो काफी हेल्पफुल रहेगी। तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं यहाँ पर आपको 10 ऐसे इंटरव्यू के क्वेश्चन बताने वाला हूँ, साथ में आंसर भी दूंगा, जो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। मतलब सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन यही है, ठीक है। तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिएगा आप फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है, अगर आपने आज तक बहुत बार जॉब्स के लिए अप्लाई किया, जॉब मिलना तो बहुत दूर की बात है, आपको रिस्पॉन्स तक नहीं मिल रहा, एक सिंगल कॉल तक नहीं मिल रही, तो आपको चाहिए एक प्रोफेशनल रेज्यूमे, एक ब्रांड न्यू बेहतरीन क्वालिटी का एटीएस फ्रेंडली रेज्यूमे आपको चाहिए, जिसको हम आपको बना करके देंगे। कीमत है अभी 299 एज ए फ्रेशर। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है थोड़ा ज्यादा लेंगे, लेकिन हाँ एक अच्छा रेज्यूमे होना बहुत जरूरी है। अगर आप हमसे रेज्यूमे बनवाते हो तो आपके पास कॉल्स भी आएंगे, और भाई लोग हमें बता नहीं रहे, हमारे रेज्यूमे से वाकई जॉब लग रही है लोगों के, अच्छे अच्छे फील्ड्स में लग रही है, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट कर लेना इस वाले नंबर पर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन बहुत आसान है, आपको ऐसा लगेगा, लेकिन ये आसान नहीं है। इसमें क्या चीजें बतानी होती है मैं आपको बता रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है टेल मी अबाउट योरसेल्फ, ठीक है। आपका जो भी नाम है उसमें आपको ये बताना है, tell me about yourself mister Junaid, जो भी आपका नाम है वो आपका नाम लेगा और आपसे बात कर रहा होगा। तो वो पूछ रहा है अपने बारे में कुछ हमें बताइए। तो आपको ना तीन चीजें बतानी है। नंबर एक, आपको बताना है अपना प्रोफेशनल बैकग्राउंड, कितना पढ़े लिखे हो, कितनी चीजें आप कर सकते हो, कितनी चीजें आपने की हुई हैं। अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हो बता सकते हो। दूसरी चीज बतानी है आपको अपनी हाईलाइटेड एक्सपीरियंस, ठीक है, आपको कितना एक्सपीरियंस है, किस फील्ड का है, आपने उस फील्ड में क्या करा, जॉब की छोड़ी, ये सब आप बता सकते हो। और तीसरी चीज जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आप सेल्स के प्रति कैसे पैशनेट हैं, ठीक है, आप सेल्स वाले फील्ड में कैसे काम कर सकते हो, ये जो पैशन आपको मिल रहा है ये कैसे मिल रहा है, पैशनेट कैसे हो आप, ये तीन चीजें आपको बता देनी है एक मिनट के अंदर अंदर, ठीक है, तो आपका आंसर बेस्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन ये है, ICICI Bank के बारे में क्या जानते हो ये बताओ। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा है कि आप ICICI Bank के बारे में क्या जानते हो, तो आपको यहाँ पर ICICI Bank के बारे में तो बताना ही है। कहां से बताएंगे हम, तो हमने इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें हमने ICICI Bank की पूरी हिस्ट्री बता रखी है, तो आप वो वीडियो देख लेना, माई बटन में लिंक लगा दूंगा फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज, वो थोड़ी पुरानी वीडियो है, तो अभी जो लेटेस्ट हिस्ट्री है ICICI Bank की वो आप देख सकते हो। ICICI Bank कौन से प्रोडक्ट सेल करता है, ICICI Bank कौन सी सर्विसेज देता है, ये सब आप देख सकते हो। ICICI Bank की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर सब कुछ मेंशन है। साथ ही साथ ICICI Bank की जितनी अचीवमेंट्स है वो आपको बतानी है कि अभी रिसेंटली इन्होंने ये अचीव किया है और एचडीएफसी ने ये अचीव किया है। अगर हम इन दोनों का कंपेरिजन करें तो ये चीज मुझे आईसीआईसीआई की बेस्ट लगी। मतलब आप एक एग्जाम्पल बाहर से भी दे सकते हो और अंदर से भी दे सकते हो, और हाँ बात को घुमा फिरा के कंप्लीट आंसर दे सकते हो। तो इस तरीके से हमारा दूसरा आंसर भी बेस्ट हो जाएगा। तीसरा सवाल यह है कि आप मुझे ये बताइए कि जो सेल्स है वो पहले से ही रिजेक्शन वाला मामला मिलता है सेल्स के अंदर, और आप इसको कैसे हैंडल करोगे, ठीक है। आप किसी के पास जाते हो वो रिजेक्ट कर देगा, हमें नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए, है ना, तो इसको कैसे रिजेक्ट करोगे। तो आपको सबसे पहले ये आंसर करना है। देखिए सर, सेल्स का जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो बिक्री करना नहीं है, समझ रहे हो? सेल्स का जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो रिजेक्शन से लड़ना है। जो रिजेक्शन हमारे पास आ रहे हैं उनसे कैसे हम निपटेंगे। भाई मेरे वीडियोस पे ऑलमोस्ट हज़ार व्यूज आते हैं, हज़ार लोगों के पास वीडियो पहुंचा, रेज्यूमे बनवाना आते हैं दस लोग, दस में से भी छह लोग तो इंक्वायरी करके छोड़ जाते हैं, चार लोग बनवाते हैं। इसका मतलब समझे कितने सारे लोगों का रिजेक्शन मिला मुझे। लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं भाई, हर वीडियो में बोलते हैं हमसे रेज्यूमे बनवा लो, हम अच्छा बना के देते हैं, हमारा बुक परचेज कर लो, ये कर लो, वो कर लो। क्यों? क्योंकि हमें पता है भाई हर किसी को जरूरत नहीं है, हर आदमी नहीं ले सकता। तो सही ऑडियंस के पास सही प्रोडक्ट पहुंचाना एक सेल्स ऑफिसर की जिम्मेदारी होती है, एक Sales Manager की जिम्मेदारी होती है। पहला सवाल। दूसरा यही है कि भाई नेचुरल चीज है सेल्स के मामले में रिजेक्शन आना। अगर आपके मामले में रिजेक्शन नहीं आ रहा, आप बढ़िया सेल्स ऑफिसर हो, ठीक है, ऐसा आपको लग रहा है और आपको रिजेक्शन नहीं मिला, तो फिर आप कुछ और ही कर रहे हो भाई, आपकी दुनिया अलग ही चल रही है। फिर सेल्स करोगे रिजेक्शन आएगा, सेल्स नहीं करोगे कुछ और करोगे तो कह नहीं सकते क्या होगा। तो दोस्तों ये तो दो चीजें हो गई। तीसरी चीज ये है आपको कुछ न्यू अपॉर्चुनिटी मिलेंगी, पुरानी चीजों को भूलो और आगे बढ़ो, ठीक है, लेकिन चिपक के पकड़ के हमें नहीं बैठना होता है। तो ये तीसरा क्वेश्चन का आंसर था। चौथा क्वेश्चन हमारे पास है, सेल्स टेक्निक क्या है आपकी जिसकी वजह से आपकी डील जो है वो क्लोज हो जाती है। जुनैद भाई आप जो कह रहे हो मैंने इतनी सेल्स निकाली, मैंने इतना ये सब कुछ करा, आपकी जो सेल्स की टेक्निक्स हैं, आप जो डील क्लोज कर पा रहे हो उसके पीछे का क्या लॉजिक है, आप कैसे बात करते हो? तो देखो आज की तारीख में ना हर आदमी को चाहिए सबूत, हर आदमी को चाहिए प्रूफ। तो आप ना कुछ अपने सबूत इकट्ठा करके रखो, ठीक है, कुछ अपनी स्ट्रेटेजी बना के रखो और साथ ही साथ कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स रखो जिनको हम शोकेस कर सकें, दिखा सकें कि भाई ये चीज है, अगर आपको लेनी है तो ले सकते हो, अगर नहीं लेनी तो नहीं ले सकते। लेकिन हाँ, एक्सक्लूसिव भी बहुत सारी चीजें होती हैं जो हम नहीं दिखा सकते, ठीक है, तो वो एक अलग चीज है। दोस्तों जब आपकी सेल्स नहीं हो रही हैं तो आप उनको अपनी अचीवमेंट्स दिखा सकते हो, क्लाइंट्स के फीडबैक दिखा सकते हो। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं रेज्यूमे बनवाने के लिए, तो वो हमसे कहते हैं भैया हमें तो सैंपल चाहिए, तो हम उनको मना कर देते हैं भाई सैंपल नहीं दिखा सकते because of ये एक्सक्लूसिव है। तो हम उनको फिर जो हमारे क्लाइंट्स के फीडबैक होते हैं, बहुत सारे लोग हमें रेटिंग देते हैं, कोई कोई तो भाई भड़क के गुस्से में कम भी दे जाता है, ठीक है, तो वो हम नहीं डालते। बहरहाल हम जो बढ़िया रेटिंग हमें मिल रही होती है, मतलब 99% हमें रेटिंग अच्छी मिलती है, ठीक है, तो उसको हम पोस्ट करते हैं अपने इंस्टाग्राम पे, अपने फेसबुक पेज पे, अपने व्हाट्सअप के स्टेटस पे, सब जगह पे हम उसको लगा के रखते हैं, ठीक है। तो क्लाइंट्स का जो ट्रस्ट है, अब यार इतना वेला कोई नहीं है कि वो नकली स्क्रीनशॉट लगाया जाएगा लगाया जाएगा, सबको पता है भाई ये असली है, ओरिजिनल है, तो काम हो रहा है, ठीक है। तो ये भी है। तो जो क्लाइंट्स के फीडबैक हैं आप वो डाल सकते हो, रिपोर्ट्स डाल सकते हो कि हमारी ये रिपोर्ट्स आई हैं पिछले साल की, ये हमारे क्लाइंट्स के फीडबैक हैं, इस तरीके से हमारी जो सेल्स हैं वो अच्छी हो जाएंगी और ये मेरी टेक्निक्स हैं काम करने की। ये हमारा था चौथा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पांचवा ये है कि देखो एक चीज तो आप सेल्स कर नहीं रहे हो, ठीक है, बहुत सारी चीजों को सेल कर रहे हो, तो आप किस चीज को कैसे प्रायोरिटी देते हो ये हमें बताइए, ठीक है, प्रायोरिटाइज कैसे करते हो चीजों को ये बताइए। तो देखो ऐसा है, हर चीज की एक कैटेगरी है, हर चीज को अलग अलग बांटना है और उसी के हिसाब से अच्छी सेल्स निकलेंगी। तो मेरा कॉन्सेप्ट ये है, मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे आंसर करोगे कि देखिए सर, बहुत सारी चीजें एक साथ लेके तो नहीं चलना चाहिए, छोटे छोटे गोल्स बनाओ, उन छोटे छोटे गोल्स के चलते आप बड़े गोल्स भी अचीव कर सकते हो, ठीक है। आप इस तरीके से इसका आंसर करोगे। और यार हम कोई बहुत ज्यादा बड़े एक्सपर्ट नहीं है, ठीक है, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि सर इसका आंसर ये हो सकता था और ये बेस्ट आंसर हो सकता था, तो प्लीज़ आप कमेंट्स में ज़रूर लिखना, ठीक है। अगर आपने कहीं इंटरव्यू दिया है और आपने बोला है वो आपकी तारीफ हुई है, तो प्लीज़ आप वो सजेशन दे सकते हैं, हम उसको बहुत लोगों तक फैलाने की कोशिश करेंगे। ये हमारा पांचवा सवाल था और इसका जवाब देने की भी मैंने पूरी कोशिश की है। अगर ये वीडियो आपको अब तक अच्छा लग रहा है, मतलब थोड़ी सी भी आपको ऐसा लगता है कि हाँ हेल्प हो रही है, तो please hit the like button, because बिल्कुल फ्री है और ये हमारे यूट्यूब के एल्गोरिदम में काम आ जाएगा। Please hit the like button. Question number six ये है कि अब तक का तुम्हारा सेल्स वाले फील्ड में सबसे चैलेंजिंग फेज क्या था, किस तरीके से आपने बात की। तो मैं अगर अपनी बात करूं तो देखो, जब मैं शुरू में सेल्स में आया था या मुझे ये काम मिला था तो मुझे बहुत चैलेंजेस आए, जैसे कि मुझे बात करना नहीं आता था, मुझे घबराहट होती थी लोगों के पास जाते हुए, मुझे बहुत शर्म आती थी कि भाई क्या बोलेगा ये बंदा, कि कैसे अकाउंट्स खोलते फिर रहे हैं लोगों के, एंड बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप ये बता सकते हो, पहली चीज़ ये तो सबके साथ है, वैसे सभी बता सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के साथ ना कुछ अलग ही तिगड़ा हो जाती है, कुछ नया ही कांड हो जाता है, तो आप वो भी बता सकते हो। अब एक बार क्या हुआ भैया, हमारा एक प्रोडक्ट था, हमने कहा कि ठीक है हम आपको इतने दिन में डिलीवरी दे देंगे। उस बंदे ने कहा ठीक है मैं आपको पेमेंट भी कर दूंगा। मैंने इट्स ओके नो प्रॉब्लम। भाई हमने वो सामान उसको ले जाके दे दिया, उस बंदे ने पेमेंट करने से मना कर दिया। वो कह रहा है कि ये प्रोडक्ट एक्चुअली में वो है ही नहीं जिसकी मैंने आपसे डील की थी। और मैंने उससे सिंपली बोला हम आपके साथ क्यों फ्रॉड करेंगे, आप हमारे पहले कस्टमर हैं। अगर हमारा एक कस्टमर बेस बन जाता है, हमें बहुत पब्लिक पहचान लेती है, तो समझ में भी आ रहा है, लेकिन आप तो हमारे पहले कस्टमर हैं, हम तो आपके साथ कर ही नहीं सकते, ठीक है। लेकिन भाई उस बंदे ने हमारा जो प्रोडक्ट था, जो भी सर्विसेज थी, लेने से बिल्कुल ही मना कर दिया। अब भाई गुस्सा तो आ रहा है, क्या कर सकते हैं हम। अब यहाँ पे डील करनी है आपको, कैसे डील करोगे? मैंने उस बंदे को बहुत ही प्यार से समझाया, देखिए सर अगर आप नहीं लोगे मेरी सैलरी से जाएगा ये वो, दुनिया भर की मैंने उसको बात समझाई, पोलाइटली काम लिया, प्यार से काम लिया, रिक्वेस्टफुली काम लिया, देन वो हमारी जो सक्सेसफुल स्टोरी बनी एंड हाँ अचीवमेंट हमारी आ गई। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपना कोई भी ओरिजिनल वाक्य बता सकते हो, ठीक है। अब यार हर चीज को कॉपी पेस्ट मत करने लग जाना प्लीज, थोड़ा सा ओरिजिनल भी रखना। जब आप फील्ड में जाओगे तो आप कोई सामान खरीदते भी हो, बेचते भी हो, ठीक है, तो खरीदते टाइम भी बहुत तरीके के बेवकूफ़ी पने हो जाते हैं और बेचते टाइम तो हो ही जाएंगे, ठीक है। तो जो भी आपका ओरिजिनल इंसिडेंट है वो आप शेयर कर सकते हो अपने एग्जामिनर के साथ, कोई भी समस्या नहीं आएगी। क्वेश्चन नंबर सात ये है कि जो क्लाइंट्स ऑब्जेक्शन देते हैं कि यार ये चीज नहीं होनी चाहिए थी या ये नहीं होना चाहिए था, उसको कैसे हैंडल करोगे? तो भाई देखो, जैसे मैंने पहले कहा था कि रिजेक्शन सेल्स का पार्ट है, इसी सेम तरीके से ऑब्जेक्शन भी सेल्स का पार्ट है और ये नेचुरली है, ठीक है। मान लो मैं कितनी भी मेहनत करके अपना सीवी डिजाइन करके दे दूं, ठीक है, कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बहुत तारीफ करके जाते हैं, कुछ लोगों को नहीं पसंद आता है। तो अब यार कुछ लोगों के चक्कर में हम काम करना थोड़ी छोड़ देंगे, सिंपल सी बात है ना। तो कॉन्सेप्ट यही है, आपको कहना है कि सर ऑब्जेक्शन जो बंदा उठा रहा है उसकी बात को अच्छे से सुनना चाहिए, एक्टिव लिसनिंग मुझे करनी है और मैं उसकी बातों को सुनूंगा कि ये कह क्या रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोग बहुत होशियार होते हैं, समझ रहे हो आप, वो अपने आप को बहुत होशियार मानते हैं, तो भाई हम तो जैसा वो कहते हैं वैसा कर देते हैं, हम बहस नहीं करते। तो आपको भी यही करना है, ठीक है, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही हो, जैसा आपकी मर्जी जनाब, हम तो कर रहे हैं, हमें तो आपको सर्विस देनी है, हम तो आपके गुलाम है जनाब, जैसा आप बोलोगे हम वैसा कर देंगे। लेकिन एक गाइडलाइन होती है, एक क्राइटेरिया होता है, उसके अगर आप विरुद्ध जाते हो, उसके अलग जाते हो, तो फिर मजा किरकिरा हो जाता है चीज़ों का, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपको यहाँ पे खास ध्यान रखना है कि गाइडलाइन के आगे नहीं जाना, गाइडलाइन में रह के काम करना है। और अगर सवाल की बात करें ऑब्जेक्शन को कैसे हैंडल करोगे, तो सर जाहिर सी बात है ऑब्जेक्शन तो आएंगे, उनको समझाएंगे, कोशिश करेंगे कि मान जाए, अच्छे से समझा देंगे, ठीक है, प्यार से समझाएंगे, पोलाइटली समझाएंगे, उसके फीचर्स के बारे में बताएंगे, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सब बता देंगे, ठीक है। मतलब उसकी जो मेन समस्या है ना उसको सॉल्व करेंगे। I am a problem solving बंदा, तो इसलिए मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूं, ठीक है। ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर आठ ये है कि आप अपने सेल्स के टारगेट्स को अचीव कैसे करोगे या कैसे करते थे। तो अगर आप करते थे तो आप बता सकते हो कैसे करते थे, और अगर नहीं किए हो तो आप उनको क्लियरली बोल सकते हो सर मैंने आज तक कोई ऐसा टारगेट्स को अचीव नहीं किया। लेकिन हाँ, तो क्या ऐसा होता है आपको कुछ ना कुछ तो आपने किया होगा ना। मान लो आप अपने बाप के गल्ले पे बैठ रहे हो या अपने बाप के साथ कुछ भी काम कर रहे हो, माँ के साथ कर रहे हो, बहन के साथ कर रहे हो, इतने दिन में आपने ग्रेजुएशन किया है, तीन साल आप कॉलेज तो घूमने रहोगे, आपने कुछ तो काम किया होगा ना उसके चलते। अगर आपने मजे ही लिए हैं तो भाई आप बोल देना उनको सर मैंने कुछ नहीं किया। लेकिन अगर आपने कुछ काम किया है, किस तरीके से आप सेल्स के टारगेट्स को अचीव करते थे, ठीक है। अब मैं हूँ, मुझे पता है कि मुझे यूट्यूब से दस हज़ार रुपये मंथली कमाना है या बीस हज़ार रुपये मंथली कमाना है, तो मैं उसके लिए कितनी वीडियोस डालूंगा, कितने लोगों से रेज्यूमे के लिए कॉल करूंगा, कितने लोगों को गाइड करूंगा, ठीक है। सब चीज़ों के मुझे पैसे मिला के इतने रुपए चाहिए भाई यूट्यूब से, तो मैं उसी के हिसाब से पूरा प्रोजेक्ट बनाता हूं कि इस मंथ में इतना पैसा यूट्यूब से निकालना है, देन जाके चीजें क्लियर हो पाती हैं। तो इस तरीके से हम अपने टारगेट्स को अचीव करेंगे। बेस्ट आंसर के लिए प्लीज कमेंट सेक्शन ओपन है, आप जरूर लिखिए। क्वेश्चन नंबर नौ ये है कि भाई सारे लोग कहते हैं सेल्स में तो बहुत टारगेट होता है, बहुत प्रेशर होता है, आपको ऐसी कौन सी चीज है जो मोटिवेट कर रही है यहाँ पे काम करने के लिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बताना है, सिंपली तीन चीजें बतानी है। नंबर एक, फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे बड़ा मजा आता है जब मैं लोगों की हेल्प करता हूं, मुझे उसके बदले में पैसे मिल रहे हैं, हेल्प भी हो रही है, पहला आंसर। दूसरी चीज ये है पहचान मिलती है जी जनाब, ठीक है। लोग मेरा नंबर सेव करके रखेंगे, मुझे कॉल्स करा करेंगे, तो ये भी एक अच्छी बात है, और कहीं ना कहीं उसके बदले मुझे पैसे ही मिल रहे हैं, तो ये भी बेस्ट हो जाएगा। और तीसरा आप बता सकते हो कि मुझे यहाँ पर जो है वो न्यू न्यू अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिलेंगी, कुछ ना कुछ नया करने के लिए मिलेगा। मान लो जब भी मैं किसी नए क्लाइंट से मिलूंगा, एक आज किसी से मिला, कल किसी से मिला, परसों किसी से मिला, तो इन तीनों से मुझे कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा, तो ये मेरे लिए बेस्ट बात हो जाएगी। हर टाइम कुछ ना कुछ लर्निंग का मौका मिलेगा। तो आप इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो कि मुझे ये चीजें हमेशा मोटिवेट रखेंगी, और हाँ यही बेस्ट लाइन है। बाकी कमेंट्स आपके लिए ओपन, आप लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर दस, और यार ये क्वेश्चन ना उनसे पूछा जाता है जिनका इंटरव्यू ऑलमोस्ट खत्म हो चुका होता है और एग्जामिनर को लगता है कि हाँ ये बंदा ठीक है थोड़ा सा, और इससे चलो ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं। आप अपने आप को दस साल में या फिर पाँच साल में कहाँ देख रहे हो एज ए Sales Manager या एज ए सेल्स ऑफिसर, जो भी आपका इंटरव्यू है, ठीक है। जैसे Sales Manager का इंटरव्यू है तो उसने पूछा आपसे कि आपको पाँच साल बाद आपने आपको कहाँ देख रहे हो, तो आपको सिंपली बताना है कि सर मैं एक बेस्ट सेल्स पर्सन के रूप में अपने आप को देख रहा हूँ पाँच साल के बाद।
ठीक है, मतलब जो भी आपकी पोस्ट है उसमें आपको कहना है कि मैं बेस्ट रहूंगा उस वाली जॉब में, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये बेस्ट आंसर हो जाएगा। यार ये जो हमने आंसर बताए हैं, ठीक है, वैसे तो हमने पूरी कोशिश करी है कि हम इनका आंसर भी दे सकें, लेकिन गाइज हम एग्जैक्ट आंसर यहाँ पे नहीं देना चाहते, क्योंकि आप क्या करोगे भाई, यहाँ से उठाओगे पेस्ट कर दोगे एग्जामिनर के सामने, एग्जामिनर भी समझ जाएगा कि कहीं से सीख कर आया है बंदा, इसको इतनी नॉलेज नहीं है। तो कोशिश ये करना आप कि रटे रटाए नहीं जाना है, बिल्कुल अपने दिमाग से थोड़ा खेल के जाना है, थोड़ा चीज़ों को सीख के जाना है। अच्छा ठीक है सर, हमने क्या किया है, एक 200 क्वेश्चन की पूरी बुक लिखी है जिसमें बैंकिंग से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आंसर मौजूद हैं। आप उस बुक को परचेज कर सकते हो, कीमत है ninety nine rupees. First link in the description box, जाइए परचेज कर लीजिए। बहुत ही इजी तरीके से वो बुक आपको मिल जाएगी, आपको उसके अंदर सैंपल आंसर भी मिल रहे हैं, बेस्ट बात यह है। और हाँ, उन आंसर को आप थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके आंसर कर सकते हो, वो चल जाएगा। ठीक है जी, तो ये हमारे 10 क्वेश्चन आंसर थे आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please hit the like button. साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ, रेज्यूमे बनवाने के लिए या फिर इस बुक में आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है परचेज करने में, तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करो। रेज्यूमे अभी फिलहाल बनवा लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी हम आपसे मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिएगा खुद का। इंस्टा पे मुझे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ कर लो, फ्री है। और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मत करो, ठीक है। एक बार हमारा चैनल चेक करो, कंटेंट चेक करो, उसके बाद अच्छा लगे तो प्लीज़ कर लेना। चलो हम आपसे दूसरे वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, खुदा हाफिज़।